नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ, एक ऐसा चूर्ण लेकर आया हूँ, सदैव युवा रखने वाला, शरीर का पूरा कायाकल्प करने वाला सदाबहार चूर्ण। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel crazy India को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारियाँ हम लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। अब मैं बात करूँगा सदैव युवा रखने वाला, शरीर का पूरा कायाकल्प करने वाला सदाबहार चूर्ण। आज बढ़ते हुए तनाव, मानसिक थकान, चिंता, शारीरिक रोग, ये सब ऐसे में ही इंसान को बूढ़ा बना देती हैं। भरी जवानी में इंसान बूढ़ा नज़र आने लगता है। अगर आप अपना यौवन कायम रखना चाहते हैं तो आपको यथासंभव तनाव, चिंता को त्यागना होगा। कहा भी जाता है कि चिंता से बड़ा कोई शारीरिक शत्रु नहीं है। योग करें, ध्यान करें, दोस्तों से मिलें, बच्चों और बुजुर्गों के साथ समय बिताएं, किसी क्लब का सदस्य बनिए, हफ्ते में एक दिन गौशाला जाइए, किसी गरीब को खाना खिलाइए, इससे आपकी तनाव और चिंता भाग जाएगी। इसके साथ हम आज आपको बताने जा रहे हैं आयुर्वेद के कैसे सदाबहार चूर्ण के बारे में, जिसको खाकर आप सदा अपने आप को जवान और तंदुरुस्त महसूस करेंगे। बस इसको अपने दैनिक जीवन में शामिल करें। आइए जानते हैं इसको घर पर बनाने की विधि। सबसे पहले इस औषधि के लिए सामग्री, क्या-क्या सामग्री की आवश्यकता है। पहला, सूखे आंवले का चूर्ण। दूसरा, काले तिल इसका चूर्ण। तीसरा, भांगरा का चूर्ण या भृंगराज भी बोल देते हैं। चौथा, गोखरू का चूर्ण। ये सामग्री होगी। पहले ये सब 100-100 ग्राम की मात्रा में ले लेकर मिला लीजिए, इकट्ठा कर लीजिए। फिर इसमें 400 ग्राम पिसी हुई मिश्री मिला लीजिए। तत्पश्चात इसमें 100 ग्राम शुद्ध देसी गाय का घी मिला लीजिए और आखिर में इसमें 200 ग्राम शहद मिला लीजिए। अब इस चूर्ण को किसी कांच के बर्तन में या घी के चिकने चिकनी मिट्टी के पात्र या चीनी मित्र के चीनी मिट्टी के बर्तन में सुरक्षित रख लें। इस चूर्ण को एक चम्मच यानी 5 ग्राम की मात्रा में खाली पेट नित्य सेवन करें और ऊपर से गाय का दूध गुनगुना गाय का दूध ले लें या गुनगुना पानी पीजिए। सावधानी, घी और शहद आप मिलाएंगे तो उनको समान मात्रा में नहीं मिलाना है कभी भी। घी और शहद को अलग अलग मात्रा होनी चाहिए। जैसे एक को पचास ग्राम मिला रहे हैं तो दूसरे को चालीस ग्राम, एक को चालीस ग्राम मिला रहे हैं तो दूसरे को पचास ग्राम। सेम नहीं होना चाहिए, फिफ्टी फिफ्टी नहीं होना चाहिए दोनों, क्योंकि अगर ये दोनों समान मात्रा में मिला जाते हैं तो ये धीमे जहर का काम करते हैं, इसलिए इनकी समान मात्रा नहीं लेनी है। इसके फ़ायदे क्या हैं? इस चूर्ण से आपके शरीर का पूरा कायाकल्प हो जाएगा। यदि छोटी आयु में बाल झड़ गए हैं तो पुनः दोबारा उगाएंगे, अगर सफ़ेद हो गए हैं तो काले हो जाएंगे और वृद्धावस्था तक काले बने रहेंगे। ढीले दांत भी मजबूत बन जाएंगे, चेहरे पर कांति आ जाएगी, शरीर शक्तिशाली हो जाएगा और वाजीकरण युक्त हो जाएगा और कुछ ही दिनों में दुर्बल व्यक्ति भी अपना वजन पूरा कर शक्तिशाली बन जाएगा। ऐसा है ये चूर्ण। इसके लिए परहेज क्या करने हैं? अंडा, मांस, मछली, नशीले पदार्थ का सेवन एवं वीर्य नाश वर्जित है, इनका आपको सेवन नहीं करना है। तो दोस्तों, ये थे सदैव युवा रखने वाला, शरीर का पूरा कायाकल्प करने वाला सदाबहार चूर्ण। आप इसको डेली अपनी लाइफ में शामिल कीजिए और अपनी बीमारियों से छुटकारा पाइए। तो ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारियां हम लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। स्वास्थ्य के साथ साथ आप अपने धन की भी बचत कर सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। धन्यवाद दोस्तों।